sidharth shukla की मम्मी रीटा शुक्ला एक सौ चालीस दिन तक अपने बेटे से दूर रही हैं और अपने बेटे को लेकर काफी ज्यादा इमोशनल भी। सिद्धार्थ अपनी मम्मी रीटा शुक्ला के दिल के हमेशा से ही काफी ज्यादा करीब रहे हैं और एक सौ चालीस दिन तक bigg boss के घर में सिद्धार्थ ने जो जो सहा है, मम्मी रीटा काफी ज्यादा इमोशनल अपने बेटे के स्ट्रगल पर हुई हैं। अब इन सबके बीच में शो खत्म हुए तो एक महीना हो चुका है, लेकिन बस पर अब तक फुल स्टॉप नहीं लगा है। शो खत्म हुए एक महीना हो चुका है, लेकिन अब तक लगातार खबरें आती जा रही हैं और इन्हीं खबरों के बीच में जिस खबर का जिक्र हम यहाँ पर आपसे कर रहे हैं, उसके तार रश्मि, सिद्धार्थ और मम्मी रीटा के साथ जुड़े हैं। दरअसल sidharth shukla की मम्मी रीटा शुक्ला का एक इंटरव्यू वायरल हो रहा है, जिसमें मम्मी रीटा शुक्ला रश्मि और सिद्धार्थ के रिलेशनशिप पर अपनी राय रखती हुई सुनाई पड़ रही हैं। जी हां, मम्मी रीटा शुक्ला कह रही हैं कि सिद्धार्थ के साथ रश्मि का रिश्ता बहुत ही ज्यादा नॉर्मल है। सिद्धार्थ के साथ रश्मि का रिश्ता बहुत ही ज्यादा वैसा नहीं है जैसा बताया जा रहा है। बता दें आपको, bigg boss के घर के दौरान कहा जा रहा था कि रश्मि और सिद्धार्थ एक दूसरे को डेट कर रहे हैं, रश्मि और सिद्धार्थ एक दूसरे के साथ कमिटेड हैं, जबकि बाद में जब मम्मी रीटा शुक्ला से इन्हीं सब चीजों को लेकर इनडायरेक्टली सवाल किया गया तो मम्मी ने कहा, मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता और ना ही ऐसा कुछ है। मुझे इस बारे में सिद्धार्थ ने कभी नहीं बताया और जब तक सिद्धार्थ इस बारे में कुछ नहीं कहता, इस बारे में कुछ भी कह पाना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। वेल, यही कहना है मम्मी रीटा शुक्ला का। next nine news से मेघा की रिपोर्ट।